तो दोस्तों, स्वागत है आपका Aman Analysis में। तो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप लोगों ने NDA का फॉर्म भरा है तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि मैं बात करने वाला हूँ कि NDA फॉर्म में जो मिस्टेक्स हो चुकी हैं उनको रिजॉल्व किस तरीके से करना है। बहुत से बच्चे मेरे को कमेंट किए हैं कि उनकी स्पेलिंग गलती हो गई नाम की, उनके पेरेंट्स के नाम की स्पेलिंग गलती हो गई, किसी ने बोला कि मेरा जो डेट ऑफ बर्थ है वो गलत हो गया। तो अब इन मिस्टेक को सॉल्व कैसे करना है इसके ऊपर बात करते हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करता हूं मैं सबसे पहले पॉइंट की कि आपका एडमिट कार्ड आ गया है। एडमिट कार्ड आने के बाद आपने देखा कि उसमें बहुत सारी गलतियां हैं। तो सबसे पहला डाउट आपका यह आएगा कि मेरे को एग्ज़ाम देने का मौका नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ को क्लियर करते हैं कि आपको एग्ज़ाम देने का मौका ज़रूर मिलेगा। अपनी फ़ोटोग्राफ जो आपने लगाई है, उस फोटोग्राफ, बहुत सारे बच्चे बोले हैं कि फ़ोटोग्राफ मिसप्लेस हो गई है, यानी कि सिग्नेचर की जगह फ़ोटोग्राफ आ गया और फोटोग्राफ की जगह सिग्नेचर आ गया। तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है। आपको मेरी बात समझ आ रही है? आप अपनी गवर्नमेंट आईडी लेकर जाना जब आप अपने एग्ज़ाम देने जाओगे। दूसरी बात कि जो बच्चे बोल रहे हैं कि मिस्टेक हो गई, उन लोगों को मैं बता दूं कि जब आपका जो गाइडलाइन निकला है ना एडमिट कार्ड का, उसमें तीन चार पेजेस निकले हैं। तो उन पेजेस में भी यूपीएससी ने ये चीज़ मेंशन किया है कि अगर कोई गलतियां हैं आपके एडमिट कार्ड में या फिर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में, और अगर आपको उसको सुधारना है तो आपको अपना नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और NDA वैकेंसीज़ के बारे में सब कुछ लिखकर अपना जो प्रॉब्लम है उनको मेल करना है। उन लोगों ने एक मेल आईडी दी गई दी है उन्होंने, तो उस पर अगर आप मेल करोगे तो जो आपकी प्रॉब्लम है वहाँ पर आपको सुना जाएगा। ये दूसरी चीज़ हो गई। तीसरी बात, अगर आप वो चीज़ नहीं करना चाहते हो तो, तो नहीं भी कर सकते हो, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये चीज़ें फॉल्ट होती हैं जो, वैसे कि पेरेंट्स का नेम, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब चीज़ें वहाँ पर ठीक हो जाएंगी जब आप अपने एसएसबी इंटरव्यू देने जाओगे। जब आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा ना, तो वहाँ पर एक सेक्शन आता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। तो वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाता है, आपका नाम, आपका टेंथ के रिजल्ट के साथ इस तरीके से। तो वहाँ पर अगर कुछ गलती हो तो आप बता सकते हो वहाँ पर, और वहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लोग सही कर देंगे। आपको मेरी बात समझ आ रही है? वहाँ पर वो लोग आपको मौका देते हैं सही करने का, लेकिन उसके बाद मौका नहीं मिलेगा। तो आपके पास दो चांस है, या तो आप यूपीएससी को मेल कर सकते हो, या तो आप एसएसबी इंटरव्यू में वहाँ पर ठीक करा सकते हो। दोनों आपके पास अपॉर्चुनिटी है। तो आप देख सकते हो कि आप इसमें किस में कंफर्टेबल हो। वैसे मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप सीधे एसएसबी इंटरव्यू में ही अपना जो गलतियां हैं उसको ठीक करा सकते हो जब आपका रिटन एग्जाम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो मिस्टेक्स को इस तरीके से आपको हैंडल करना है।
उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी होगी। चलता हूँ मैं, जय हिंद, जय भारत।